हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं One Piece Chapter 1068 के Spoilers की। तो बिना टाइम को वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो अपने चैप्टर की शुरुआत हमेशा की तरह उसके कवर पेज से होने वाली है, जिसमें हमें पिछली बार की तरह जज और सीजर को फाइट करते हुए दिखाया गया है। पर इस बार वो दोनों बस फाइट ही नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने ओल्ड डेज को याद भी कर रहे हैं कि कैसे वो मैड साइंटिस्ट ग्रुप का हिस्सा थे और मे बी तब भी वो दोनों इसी तरह से एक दूसरे से फाइट किया करते थे। और जैसा कि मैंने आपको लास्ट चैप्टर में ही बता दिया था कि ये फाइट बस एक फ्रेंडली फाइट हो सकती है और हमें जल्दी फ्यूचर में इन दोनों के बीच में एक अलायंस देखने को मिल सकती है। तो भाई वेगापंक, जज और सीजर क्लाउन वर्ल्ड के तीन सबसे बड़े साइंटिस्ट हमें स्ट्रॉ हैट्स का साथ देते हुए दिख सकते हैं फ्यूचर में, क्योंकि जर्मा फैमिली के जो भी गिले शिकवे थे अब वो काफी कम हो चुके हैं वोलकेक आइलैंड के इंसिडेंट के बाद। और अगर सीजर और जज एक साथ मिल गए तो सीजर भी स्ट्रॉ हैट का साथ दे सकता है, क्योंकि सीजर ने ही चॉपर की मदद करी थी रंबल बॉल को डेवलप करने में, जिसकी वजह से चॉपर काफी टाइम तक अपने मॉन्स्टर पॉइंट को मेंटेन कर पाया था। और रही बात वेगापंक की, तो वो भी लूफी की हेल्प करेगा इन फ्यूचर, क्योंकि लूफी उसके पुराने दोस्त ड्रैगन का बेटा तो है ही, पर इस आर्क में लूफी वेगापंक को सीपी से बचाने भी वाला है और उसको एगहेड से बाहर निकालने भी वाला है। और अगर ऐसा हो गया तो हमें सारे स्ट्रॉ हैट्स का और पावर बूस्ट देखने को मिल सकता है, जैसे कि फ्रैंकी, उसॉप, चॉपर और नामी, जो कि काफी हद तक टेक्नोलॉजी पे रिलाई करते हैं अपनी फाइटिंग स्टाइल के लिए। रही बात जोरो, सांजी, रॉबिन और लूफी की, तो वो तो शायद ही मदद ले किसी साइंटिफिक चीजों में, पर रॉबिन उनसे काफी नॉलेज गेन कर सकती है और मे बी हमें लूफी के डेविल फ्रूट की इन्फॉर्मेशन भी मिले। और अगर सांजी चाहे तो अपने जर्मा ब्लड को और डेवलप कर सकता है और अपनी बॉडी को और स्ट्रॉन्ग बना सकता है, और मे बी शायद जोरो को कोई डायरेक्शन फ्रूट भी मिल जाए। तो आप लोगों का इसके बारे में क्या सोचना है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो अपने चैप्टर 1068 का टाइटल होने वाला है अ जीनियस ड्रीम। तो चैप्टर का टाइटल वेगापंक के ड्रीम के बारे में बताता है, पर यह वो ड्रीम नहीं है जिसे हमने लास्ट चैप्टर में देखा था, जिसमें वेगापंक कहता है मैं चाहता हूँ मेरे ब्रेन के डाटा को दुनिया के सभी लोग एक्सेस कर पाएं और उसको मॉडिफाई कर पाएं, ताकि सभी लोगों के पास दुनिया की पूरी नॉलेज आ जाए और इसकी मदद से मैं भी उतनी नॉलेज गेन कर सकता हूँ जितना मैं एक लाइफ में कभी गेन नहीं कर पाता। पर इस चैप्टर में वेगापंक अपने दूसरे ड्रीम के बारे में बात कर रहा होता है, जिसमें वो कहता है मैं चाहता हूँ कि मैं दुनिया की सभी लोगों को फ्री एनर्जी प्रोवाइड कर पाऊँ। और यहाँ पे एनर्जी से बेसिकली उसका मतलब है जो इलेक्ट्रिसिटी, फायर या गैस टाइप की एनर्जी होती है उसकी बात चल रही है। पर यह सब करने के लिए उसे ऐसी एनर्जी की जरूरत होगी जो कभी एक्सटिंग्विश ना हो या फिर बहुत टाइम तक चल पाए। पर ऐसी एनर्जी के बारे में बस एंशिएंट किंगडम के लोगों को ही पता था, और वेगापंक को ये बात उस एंशिएंट रोबोट से पता चली जिसने 200 साल पहले मैरी जॉस में अटैक किया था। और उस रोबोट के ऊपर रिसर्च करके ही वेगापंक ने आज तक अपनी सारी इन्वेंशन को अचीव किया है और अपने एगहेड आइलैंड के एनर्जी रिसोर्स को खोजा है। और वेगापंक इस चैप्टर में यह भी रिवील करता है कि यही रीजन है जिसकी वजह से वर्ल्ड गवर्नमेंट अब उसे मारना चाहती है, क्योंकि इसे एंशिएंट किंगडम और उसकी एनर्जी रिसोर्स के बारे में काफी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। और वर्ल्ड गवर्नमेंट एंशिएंट किंगडम की छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन छुपाने के लिए कुछ भी कर सकती है, चाहे वो फिर वेगापंक को मारना ही क्यों ना हो। और इसी रीजन की वजह से हमें सीपी जीरो को एगहेड आइलैंड में एंटर करते हुए दिखाया जाता है। पर जैसा कि हमने लास्ट चैप्टर में देखा था कि वेगापंक शाका ने सीपी जीरो की एंट्री डिनाई कर दी है एगहेड के अंदर और कुछ रीइंफोर्समेंट भेजी है ताकि वो उन्हें रोक सके। तो इस चैप्टर में हमें पता चलता है कि वो रीइंफोर्समेंट और कोई नहीं बल्कि सेराफिम्स हैं, जो कि सेराफिम स्नेक यानी कि बोहा हैनकॉक, सेराफिम हॉक, ड्रैक्यूल मीहॉक और सेराफिम शार्क यानी कि जिम्बे हैं, जिनको शाका ऑर्डर करता है सीपी जीरो को रोकने के लिए और वो उनके साथ सेंटोमारू को भी भेजता है ताकि वो सेराफिम्स को कंट्रोल कर पाए। तो जिसको याद नहीं है मैं बता दूं, सेंटोमारू वही पर्सन है जिसने साबावडी में स्ट्रॉ हैट्स पर अटैक किया था और वो वेगापंक का राइट हैंड मैन है। पर उसके साथ साथ हमें उसे मरीन्स के शिप में भी काफी बार दिखाया गया है, तो वो वर्ल्ड गवर्नमेंट या मरीन्स का भी एक मेंबर हो सकता है या फिर है। तो क्या इस चैप्टर में हमें सेंटामारू वेगापंक को बिट्रे करता हुआ दिखाया जाएगा? क्योंकि अगर सेराफिम्स और स्ट्रॉ हैट्स एक साथ रहेंगे तो ये तो ऑब्वियसली सीपी जीरो के लिए एक वर्थलेस बैटल हो जाएगी और मुझे नहीं लगता कि ओडा कभी भी इजी बैटल प्रोवाइड करेगा स्ट्रॉ हैट्स को, और वो भी सीपी जीरो के अगेंस्ट जिसमें रॉब लूसी है, जिससे स्ट्रॉ हैट का छत्तीस का आंकड़ा है। तो मे भी हमें इस चैप्टर में सेराफिम्स और सेंटोमारू सीपी जीरो का साथ देते हुए दिखाए जा सकते हैं। तो ये fight straw hats versus CP zero plus four seraphims हो जाएगी, क्योंकि सेराफिम कुमा भी सीपी जीरो के साथ ही है। और अगर ऐसा हो गया तो भाई लोग हमें ये फाइट देखने में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। और फिर हमें नेक्स्ट स्पॉइलर में दिखाते हैं कि रॉब लूसी ने अपने रॉकुगन अटैक से वेगापंक एटलस को काफी ज्यादा डैमेज कर दिया होता है। हमें यहाँ पे ये तो नहीं बताया गया कि एटलस भी बैटल में गई होती है या फिर नहीं, पर अगर ये बात सच है तो ये उतनी हैरानी की बात नहीं होगी, क्योंकि रॉब लूसी को भी मेजर पावर अप मिला होगा, क्योंकि बिना पावर अप के सीपी जीरो के अंदर एंट्री तो पॉसिबल नहीं है, और वो भी रॉब लूसी की जो कि एक बार स्ट्रॉ हैट से हार चुका है। और इसी वजह से काफी लोग सोच रहे हैं कि लूफी वर्सेस लूसी की बैटल एक वन साइडेड बैटल होने वाली है। सो let's see, क्योंकि at the end of chapter हमें दिखाते हैं कि लूसी की एंट्री एगहेड के अंदर हो गई है और हमें लूफी और लूसी को आमने सामने दिखाते हैं और चैप्टर यहीं पे एंड हो जाता है। तो अब ये क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि सीपी जीरो आखिर एगहेड के अंदर कैसे एंटर किए? क्या उन्होंने इतनी जल्दी तीन सेराफिम्स को हरा दिया, या फिर मेरा शक सही हो सकता है कि सेंटोमारू ट्रेटर बन गया है और अब सारे सेराफिम सीपी जीरो के साथ हो गए हैं? इसका जवाब तो हमें चैप्टर में ही मिल पाएगा। और अगर आपको पूरे चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।